हेलो गाइस, एक बार फिर से कुछ स्वागत है आपके अपने चैनल जॉब Detector में। दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि Tata Steel Registered Relation का एग्ज़ाम का रिजल्ट आ चुका है और अब बात करते हैं दोस्तों इसका selection process का। दोस्तों selection process में एक बड़ी अपडेट है दोस्तों, जिसको आप लोगों को जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि किस तरह का आपका सिलेक्शन होगा। आपको पता है कि तीन साल में सिलेक्शन लिया जाएगा। पहला साल में 175 स्टूडेंट, दूसरा साल में 175 स्टूडेंट और तीसरा साल में 150 स्टूडेंट को लिया जाएगा। तो दोस्तों फर्स्ट ईयर में 175 स्टूडेंट जिनका सिलेक्शन होगा और दूसरे साल में 175 स्टूडेंट का सिलेक्शन होगा। तो कौन से स्टूडेंट को पहले सिलेक्शन किया जाएगा, क्या नंबर वाइज सिलेक्शन किया जाएगा या रिजल्ट वाइज सिलेक्शन किया जाएगा, और क्या दोस्तों एज या एज के अनुसार सिलेक्शन किया जाएगा, ये बड़ी बात है। क्योंकि दोस्तों देखिए यहाँ पे बड़ी बात यह है कि देखिए बहुत किसी का एज यहाँ पे लगभग 40 के आसपास एज है, 35 के आसपास उनका एज है, तो क्या उनको पहले सिलेक्शन दिया जाएगा, पूरा अपडेट के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। उससे पहले आप लोगों को रिक्वेस्टेड होगी, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इसी तरह के हर एक अपडेट आपको मिलता रहेगा। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आज के पेपर में क्या लिख के आया आपको वो सबसे पहले दिखाता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, आज के पेपर में ये आया हुआ है, ठीक है। बहुत किसी को ये पता है दोस्तों, बट बहुत किसी को नहीं पता है, तो मैं उन लोगों को बता बता देना चाहता हूँ। देखिए जो आपका रिजल्ट आया, 500 स्टूडेंट का यहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा, ठीक है। तो 500 स्टूडेंट में जो सबसे पहले जिनका सिलेक्शन होगा वो ध्यान दीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। देख लीजिए, जिनका एज 42, ठीक है, 42 से लेके 40 के बीच है, यानी 40 से 42 के बीच जिनका एज है, ठीक है, वो सबसे पहले सिलेक्शन होंगे, उनका सबसे पहले यहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा। उन 175 स्टूडेंटों का सबसे पहले यहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा। ध्यान देने की बात है, ठीक है। देखिए जिनका एज सबसे ज़्यादा है, ठीक है, मान के चले दोस्तों जिन्होंने फॉर्म फिल किया, जिनका एज सबसे ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा से लेके सबसे कम के तरफ बढ़ते जाएगा selection process, ठीक है। मान के चलिए किसी का एज 42 है तो सबसे पहले 42 वाला का सिलेक्शन होगा, उसके बाद किसी का 41 है तो 41, उसके बाद किसी का एज है 40 तो वो 40 का होगा, उसके बाद 39 वाला का होगा, उसके बाद 38 वाला का होगा। उसी तरह करके सबसे पहला साल में टोटल 175, टोटल 175 स्टूडेंट को यहाँ पे सिलेक्शन कर लिया जाएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों ये पेपर के माने तो ठीक है, क्योंकि दोस्तों हो सकता है इस साल अगले अगले जो पिछले बार निकला था उस उसमें दोस्तों इसी टाइप का सिलेक्शन किया जाएगा। क्योंकि दोस्तों ये ये कहीं ना कहीं बिल्कुल सही लग रहा है, क्योंकि देखिए जिनका एज ज़्यादा उनको जल्दी सिलेक्शन यहाँ पे किया जाएगा। क्योंकि दोस्तों यदि उनको तीन साल वेट कराया जाएगा तो कहीं ना कहीं उनका एज और ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। इस वजह से उनका सिलेक्शन सबसे पहले बनता है, ठीक है। और कहीं ना कहीं ये न्यूज़ बिल्कुल सही है, ठीक है। आप लोग कमेंट करके बताइएगा दोस्तों, ठीक है, आपका इसमें आप इससे सहमत हो या नहीं नहीं हो, ठीक है। देखिए उसके बाद बात करते हैं उनके बाद, उसके बाद किनका सिलेक्शन होगा, उसके बाद जो दूसरे साल में जब सेकंड ईयर आएगा दोस्तों, ठीक है, जब सेकंड ईयर आएगा वहाँ पे आपका 35, ठीक है, कब से लेके 35 से लेके 40 के बीच, ठीक है, इनके बीच जितना भी स्टूडेंट है बनते हैं 175 स्टूडेंट जो भी बनते हैं उनका उसके बाद सिलेक्शन कर लिया जाएगा, ठीक है।
उनके बाद बात करें जब 175 175 दो साल जब हो जाएँगे तब तीसरे साल आएगा। तीसरे साल में जितना उसके बाद बचेंगे डेढ़ सौ स्टूडेंट, उन सबका सिलेक्शन यहाँ पे कर लिया जाएगा। ये होगा दोस्तों इसका selection process का। I hope आप लोग समझ गए होंगे। कोई भी डाउट लग रहा है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो, ठीक है। और एक बार मैं आपको बता देता हूँ, फर्स्ट साल में किनका सिलेक्शन होगा, जिनका एज 40 से लेके 42 के बीच है। सेकंड ईयर में किनका सिलेक्शन होगा, जिनका एज 35 से लेके 40 के बीच है। और थर्ड ईयर में किनका सिलेक्शन होगा, इनमें से इनका जब सिलेक्शन हो गया उनके बाद जितना भी डेढ़ सौ स्टूडेंट बचेंगे उनका यहाँ पे सिलेक्शन कर लिया जाएगा, ठीक है। तो ये है दोस्तों इसका selection process, ठीक है। जब आपका मेडिकल वगैरह सब क्लियर हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आपका selection process इसी टाइप का होगा। आप लोग बिल्कुल भी घबराइएगा मत। यदि जिनका भी मान के चले जिनका एज अभी 22 या 25 हो रहा और वो वो दोस्तों पास आउट हो गया है, उन्होंने एग्ज़ाम क्लियर कर लिया गया और यदि इनका सिलेक्शन फर्स्ट फेज में नहीं होता है तो क्योंकि दोस्तों यदि एज के हिसाब से सिलेक्शन लेता है तो आपका आपका नाम थर्ड ईयर में आने वाला है, ठीक है। तो अपडेट रहिएगा कि आपका नाम कब आता है और देखते हैं दोस्तों इसका selection process किस किस हिसाब से होता है। जहाँ तक जहाँ तक लगता है दोस्तों कि एज के हिसाब से ही यहाँ सिलेक्शन होगा, क्योंकि जिनका एज काफ़ी ज़्यादा हो गया उनको पहले मौका दिया जाएगा टाटा स्टील में, क्योंकि दोस्तों उनका एज यदि नहीं दिया जाता, उनको यदि थर्ड ईयर में उनका मौका दिया जाता तो उनका एज और ज़्यादा बढ़ जाएंगे। इसलिए दोस्तों जिनका एज ज़्यादा उनको पहले यहाँ पे मौका दिया जा सकता है। I hope दोस्तों आप लोगों को इस न्यूज़ से आप लोगों को मदद मिला होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि इसी तरह का हर एक अपडेट आपको हमारे चैनल के द्वारा मिलता रहेगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।